नमस्कार, बाजपट्टी का ताज़ा अपडेट आप सबके सामने। बाढ़ आ गया है दोस्तों, जो कि पूरी तरह से बर्बाद करने पर लगा हुआ है। Bihar में हर साल मौसम से पहले ही बाढ़ आ जाता है और आप देख सकते हैं पूरी रोड पे जाम लगा हुआ है, टेम्पो ट्रांसपोर्ट सभी गाड़ी का। रिपोर्टर हरिओम के मुताबिक bajpatti pupri रोड जाने वाली जो रास्ता है वहां पे भारी भीड़ देखा गया है और रोड पे पानी चल रहा है, पूरा खेती डूब चुका है। आपको बता दें कि Bihar में हर साल बाढ़ आ जाने से लाखों का क्षति होता है, जो कि सरकार इसका भरपाई नहीं कर पाता है। नेपाल से पानी छोड़ने जाने के वजह से हर जगह क्षतिग्रस्त होता है। हर बार की तरह फिर से बाढ़ आ चुका है और धान नहीं लगाया गया है। धान का अभी बीज लगा हुआ था और कुछ खेती में धान का बीज लग गया था, जो कि पूरी तरह से डूब चुका है। अभी गरीबों का जेब पे भारी असर देखने को मिलेगा। बाढ़ से बेहाल है Bihar. हर वक्त बाढ़ आ जाने से लाखों रुपया का नुकसान होता है और गरीबों का घर से लेके खेती तक का नुकसान होता है। आपको बता दें कि Bihar में कोई विकास नहीं हो रहा है। पूरी तरह से Bihar में हर जगह पानी आ जाता है और नेपाल से कुछ पैसे के लालच में सरकार नेपाल से पानी छोड़ने का अनुमति दे देता है। इसके वजह से गरीबों को बुरा हाल हो जाता है और हर वक्त Bihar में नुकसान का सामना करना पड़ता है। पुपरी, बाजपट्टी, सीतामढ़ी ये सब क्षेत्र में पानी ज़्यादा देखने को मिलता है। यहाँ तक मुजफ्फरपुर में भी पानी देखने को मिलता है। सभी को भारी नुकसान हो जाता है जब बाढ़ आता है। तो आप देख सकते हैं कि सीजन अभी चल रहा है धान का रोपनी, और धान के रोपनी के टाइम में बाढ़ आ गया है। इससे बहुत ही ज़्यादा नुकसान होने वाला है, क्योंकि Bihar में यही बाढ़ की वजह से कितनों को घर बर्बाद हो जाता है और हर वक्त ये समस्या झेलने को मिलता है। Bihar में विकास के नाम पर कुछ नहीं होता है। और आप देख सकते हैं रोड पे भी पानी चढ़ चुका है और यहाँ पे आपको बता दें कि रोड को भी भारी नुकसान होता है। आम जनता हर वक्त परेशान रहते हैं। इसका जिम्मेवार कौन है, नीतीश कुमार या मोदी सरकार? मोदी सरकार नहीं, नीतीश कुमार को बोलूँगा। नीतीश कुमार इसका जिम्मेवार है, जो कि Bihar को पूरी तरह से डुबा के रखा हुआ है। हर वक्त समस्या का सामना करना पड़ता है। हर वक्त मुआवजा देने का बात करता है, लेकिन मुआवजा नहीं मिलता है। और हर वक्त बाढ़ से नुकसान का भरपाई करने की बात करते हैं, लेकिन 25 परसेंट आदमी को मिलता है, जो भी दलाली देता है उसको मिलता है, नहीं तो नहीं मिलता है। यहाँ तक हर जगह दलाली, घूसखोरी, चोरी यहाँ तक होते ही रहता है Bihar में। तो Bihar में ये बुरा हाल है, जो कि हर वक्त सभी को झेलना पड़ता है। मुताबिक हर जगह पे बाढ़ आने का संभावना है और भारी नुकसान होने जा रहा है, जो कि Bihar में हर वक्त होते आ रहा है। गरीब का जेब हमेशा खाली होते जा रहा है। इस पे विशेष कदम उठाने की ज़रूरत है। आप लोग वीडियो बनाइए, शेयर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। धन्यवाद।